नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर कैसे नीरज और केशव, जो कि Sushant Singh Rajput के नौकर थे, उन्होंने दोस्तों अभी हाल ही में सिद्धार्थ पिठानी को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा किया है, जिसके बाद दोस्तों ना सिर्फ सिद्धार्थ पिठानी बल्कि दीपेश सावंत भी बहुत बुरी तरह से फंसने वाला है। जी हाँ, वैसे तो आप सभी को पता होगा कि Sushant Singh Rajput केस में सिद्धार्थ पिठानी की गिरफ्तारी हो चुकी है और उससे लगातार तहकीकात की जा रही है और सिद्धार्थ पिठानी अब अलग अलग पैतड़े आजमा रहा है और वो वहां से निकलने की पूरी कोशिश कर रहा है, लेकिन एनसीबी उसको छोड़ने के लिए किसी भी तरह से तैयार नहीं है। अब ऐसे में दोस्तों किस तरह से नीरज और केशव ने एक बड़ा खुलासा किया है और किस तरह से उन्होंने जो एनसीबी को बयान दर्ज करवाया है उसको लेकर के बड़ी बातें सामने आ रही हैं, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि नीरज और केशव Sushant Singh Rajput के बेहद ही करीब रहते थे, जिनसे एनसीबी ने पूछताछ के लिए इनको समन भेजा था और इनका बयान दर्ज करवाया। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ना सिर्फ नीरज और केशव बल्कि दोस्तों वहीं पर हमने ये भी देखा था कि सुशांत के बॉडीगार्ड का भी बयान दर्ज कराया गया था। मतलब साफ है कि एनसीबी अपने काम को बहुत बेहतरीन तरीके से कर रही है और एनसीबी पूरी तरह से कोशिश कर रही है कि सुशांत के केस को सॉल्व कर दिया जाए। लेकिन वहीं जब हमारी नज़रें सीबीआई पर जाती हैं तो हमें सिर्फ निराशा हाथ लगता है और ऐसा लगता है कि अगर सीबीआई भी इसी तरह से काम कर रही होती तो कितना अच्छा होता। खैर, ये बात तो सीबीआई और एनसीबी की है। अब मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से एनसीबी ने Sushant Singh Rajput के केस को सॉल्व करने की कोशिश की है और कैसे नीरज और केशव ने बड़ा बयान दर्ज कराया है। दोस्तों, अभी हाल ही में जो खबरें सामने आई है उसके मुताबिक नीरज और केशव लगातार Sushant Singh Rajput के घर के बाहर बैठे रहते थे और उनका कहना है कि वो देखते थे कि Sushant Singh Rajput लगभग अपने घर में ही अपने कमरे में पड़े रहते थे और वो 20-20 घंटे तक सोने लग गए थे। इसका मतलब यह है कि Sushant Singh Rajput को जरूर कोई ना कोई नशीली दवा दी गई थी, जिसकी वजह से Sushant Singh Rajput हमेशा नशे में रहा करते थे और वो सोने पर मजबूर हो गए थे। इसके साथ ही नीरज और केशव ने यह भी बताया अपनी चार्जशीट में कि Sushant Singh Rajput के कमरे के बाहर सिद्धार्थ पिठानी और दीपेश हमेशा बैठे रहा करते थे। हर रोज वो इंतजार करते थे कि Sushant Singh Rajput अपने कमरे से बाहर निकले और वो उनको गुड मॉर्निंग कह सकें, और ठीक ऐसा ही 14 जून को भी हुआ था। जी हां, आपको बता दें कि 14 जून को भी सिद्धार्थ पिठानी और दीपेश सावंत इंतजार कर रहे थे कि Sushant Singh Rajput अपने कमरे से बाहर निकले और वो उनको एक बार फिर से गुड मॉर्निंग कह सकें। लेकिन इन लोगों को पहले से ही पता चल चुका था कि Sushant Singh Rajput इस दुनिया में नहीं रहे और इन्होंने बहुत लेट दरवाज़ा खोलने की कोशिश की थी और दरवाज़ा खोलने के बाद सिद्धार्थ पिठानी वो पहला शख्स था जो कि कमरे में अंदर जाता है और वो देखता है कि Sushant Singh Rajput एक हरे कपड़े से बंधे हुए पड़े हुए थे। मतलब साफ है कि यहाँ पर दोस्तों नीरज और केशव ने अपना जो बयान दर्ज करवाया है उनका कहना है कि सिद्धार्थ पिठानी वो पहला शख्स था जो कि Sushant Singh Rajput के कमरे में पहली बार गया था। यहाँ पर साफ हो जाता है कि अगर सिद्धार्थ पिठानी गया था तो उसको बहुत कुछ पता भी होगा और साथ ही साथ उसने कई सारे ऐसे सबूत देखे होंगे जिससे ये पता चल सकता है कि आखिर Sushant Singh Rajput के कमरे में कौन आया था। तो साफ है दोस्तों कि अब इससे सिद्धार्थ पिठानी की परेशानी और बढ़ने वाली है और साथ ही साथ दीपेश सावंत पर भी अब गिरफ्तारी की तलवार लटकने वाली है और उसको भी बुला करके बहुत जल्द पूछताछ होते हुए आप सभी देखने वाले हैं।
तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।